असलोलेकूम आज हम बनाएंगे ग्रेंटी जो सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है इसकीन के लिए भी बहुत अच्छी होती है जो जो हेल्दी लोग है इनके लिए लोग अगर यह ग्रीन टी पिये तो इससे वेट कम होता है और जिनकी स्कीन खराब है या स्कीन में प्रॉब्लम है तो यह ग्रीन टी पीने से स्कीन एक्दम ग्लो करती है बहुत अच्छी इसकीन होती है तो आज हम बैनोफ का तरीखा आपको बताएंगी बनाने क जिसके लिए हमें चाहिए हमने लिया है यह हर घर में होता है हल्दी यह हल्दी का पत्ता है सब घर में अगर अगर आप हल्दी दाल दी तो इस तरह से हल्दी का पत्ता आता है जाड आता है तो उसका हमने एक पत्ता लिया है लीम्बू का जाड भी अगर आपकी घर में अद्रक का भी पत्ता लिया है हमने और पूधीना एक दो से आदा का पूधीना लिया हमने और तीन-चार तुलसी के भी जाड़ हर किसी के पास होते हैं अगर बहनों यह नई ही भी हो आपके पास हल्दी यद अद्रक के पत्ते टो आप सिर्फ पुधिने के भी बना सकते पुधिने और तिलसी के पत्तों से भी बना सकते तिलसी के पत्ते और 2-3 гर हमरे दो पीस अध्रक की लिया है n竹ोutu डाल रहे हैं और आप अगर नहीं डालना चाहते हैं तो आप वेट कम करने के लिए अगर बना रहे हैं तो फी शकर नडाले आप फिर आदा टीस्पून हनी डाले और चुटकी भर नम्मक लेगा हमें और दो कप के हिसाब से हमने यह सब चीज़ां लिया हैं चलिए हम आपको गिरिंटी बनाना बताते हैं सबसे पहले हमें बगोनी में पानी डालेंगे सबसे पहले हमने पानी डाला है फिर यह जो पत्ते थे पुदीने के तुलसी के अद्रक और हल्डी के वह हमने सब ऐसा इसको हलका सा रफ कर दिया है इसके बाद हम इसमें चकर डालेंगे इस अच आप चाहितो शक्र नहीं ही डाल कर बाद में शहे धनी ला सकते यह शुगरशियी भी डाल सकते हैं और यह चुटके बर नमबचर को हमने रख़्ा ता वो भी डाले यह हमारी गरीन टी दो से तीन मिनीट हमने से बॉइल होने दिया हैं अब हम ग्यास को थोड़ा स्लो करके फिसे और आदा मिनिट आउटने देंगे जब तक ये पूरा पत्तों का कलर अच्छे से इसमें मिक्स नहों जाएं बस अब हम ग्यास को बजादेंगे अब हमें एक कप में चाय कुन पालेंगे यह हमारी चाय ग्रींटी तयार है यह हमने घ्रींटी को एक कप में निका लिया है हमने टोल दो गत्त एक हिसाब से बनाजया था चाय तो आप इसमें हनी डाल여 कर भी पी सकते हैं यह शुगर फिरी दीजी बहनों यह हमारे ग्रीन टी तयार है कि आप इसी घर में जुरू ट्राय करें कि इसकीन के लिए बहुत अच्छी होते हैं यह जो बहने का वेड जादा हैं तो वो सुबा में निहार पेट से पिए और रात में सोते हुआ